डियर स्टूडेंट, जब आप सोचना विचारना शुरू कर देते हो ना, तो सोचने विचारने का समय कभी समाप्त ही नहीं होता है। कहने का मतलब है कि आप अपने लिए डिसाइड करने के लिए कोई टाइमलाइन बनाए ही नहीं हो। कहने का तात्पर्य है कि आप अपनी पढ़ाई को लेकर के कभी-कभी चिंतित होते हैं, लेकिन चिंतित होने के बाद उसके लिए ज़रूरी एक्शन नहीं लेते हैं। ना आप ऑफलाइन कोचिंग जाते हैं, ना कहीं ऑनलाइन कोचिंग जाते हैं, ना किताबें खरीदते हैं अगर आपके पास नहीं है, और ना ही अपने घर पे बैठ के पढ़ना शुरू करते हैं। मतलब पढ़ाई करने की शुरुआत किसी भी दिशा में आप करते ही नहीं हो। तो अगर आप ऐसे छात्र हैं तो आप ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाओगे। सिर्फ दूसरे की तारीफ़, दूसरे का नाम, दूसरे का बड़प्पन, दूसरे की नौकरी और दूसरे का बड़ाई सुन करके रह जाओगे। कभी उस लायक नहीं बनोगे कि लोग आपकी तारीफ़ करें, आपकी बड़प्पन बतियाएँ या आपका नाम लोग लें। तो कहने का मतलब है ना कि आप पढ़ाई करो यार, ऑफलाइन ऑनलाइन, मुझसे या किसी और से, चाहे जिससे पढ़ो, लेकिन पढ़ो। और मेरी फीस सबसे कम है और मेरी वीडियो क्वालिटी सबसे अच्छी है। ये मैं नहीं कहता, ये आप ही लोग कहते हो, comment करके वीडियो के नीचे बोलते हो कि सर बहुत अच्छा समझ में आया, सर आपका वीडियो बहुत अच्छा लगा। आप ही लोग मेरे से बोलते हो ना, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, अगर आप मेरा कोर्स लेते हो, एक बार सिर्फ पाँच सौ रुपया फीस लगेगा। इसी पाँच सौ की फ़ीस में आपको पूरा फर्स्ट मैथ, सेकंड मैथ दोनों मैं कंप्लीट पढ़ा दूंगा। और इतना ही नहीं, रात को आठ बजे से नौ बजे लाइव क्लासेस भी आपको दूंगा। और इतना ही नहीं, साथ में पीडीएफ भी आपको मिलेगा, प्रीवियस ईयर पेपर भी करवाऊंगा जब एग्ज़ाम नज़दीक आएगा, अनसाल भी कराऊंगा जब एग्ज़ाम नज़दीक आएगा। और सफल होने के लिए ज़रूरी टिप्स भी आपको समय समय पे मैं देता रहूँगा। तो अगर इतनी सारी चीज़ें मात्र पाँच सौ रुपये में मैं दे रहा हूँ तो ये बहुत कम है। और इसी वजह से डेली के डेली दो चार पाँच छात्र पाँच सौ वाला क्लास लेकर के आते हैं, पढ़ते हैं। आपको लगता है कि सिर्फ आप वीडियो देख के छोड़ रहे हो ना, नहीं, ऐसे हर रोज़ पचास हज़ार बच्चे मेरी वीडियो वॉच करते हैं, जिसमें से जिसको सफल होना है, जिसको सक्सेस होना है, जिसको आगे बढ़ना है, जिसको टॉपर बनना है 2024 के एग्ज़ाम में, सिर्फ वैसे बच्चे मुझे कॉल करते हैं मेरे इस नंबर पर और वे मेरा कोर्स ज्वाइन करते हैं। आपको भी ज्वाइन करने का मौका मिला है, भगवान ने आपको भी डिसाइड करने का, निर्णय लेने का वक्त दिया है। अब आप अगर अपने लिए निर्णय लोगे तो उसमें जो 500, 400, 600, 800 जो भी खर्चा आएगा ना, वो आपके पिता माता आपको दे देंगे।
आपको पढ़ने के लिए आपके पेरेंट्स हमेशा पैसे खर्च करने के लिए तैयार हैं, लेकिन आप पढ़ो तो सही। आप मेला जाओगे, आप कहीं घूमने जाओगे, इसके लिए हो सकता है आपके माता पिता थोड़ा लेट से पैसे दें, लेकिन आप पढ़ने जाओगे तो इसके लिए आपके माता पिता तुरंत पैसे देंगे। तो जहाँ जिस जगह पे तुरंत पैसे मिल रहे हो, उस फ़ील्ड में आप डिसाइड नहीं करते हो। यही सबसे बड़ी भूल है और ये भूल आपको एक दिन धूल चटाएगी board exam 2024 का रिज़ल्ट जब आएगा। आप भी कहोगे, गुरुजी, मैं फेल हो गया, मुझे फिर से पढ़ना है। मेरा मन नहीं करता घर में रहने का, मेरा मन नहीं करता बाहर निकलने का। ऐसी नौबत न आए। ठीक है? तो मेरे प्यारे छात्रों, आप शुरुआत करिए, नहीं मेरा अच्छा लगता क्लास, किसी भी टीचर से जुड़िए, किसी को भी अपना गुरु मान लीजिए, उन्हीं से पढ़िए, लेकिन पढ़िए ज़रूर, बैठिए मत, रुकिए मत, चलते रहिए। तकलीफ़ें हों तो भी आप काम करते रहिए, इग्नोर करते रहिए। कभी बैठ के पढ़ने में दिक्कत हो तो खड़ा होकर पढ़िए, जब खड़ा होकर पढ़ने में दिक्कतें आने लगे तो बैठ के पढ़िए, फिर खड़ा होके फिर बैठ के फिर खड़ा होके फिर बैठ के, उसके बाद तीन चार पाँच घंटा ऐसे बीत जाएगा तो बढ़िया से आपका स्टडी टाइम हो जाएगा। मैं कहूँगा कि बारह घंटे बीस घंटे ऐसे नहीं पढ़ना है, मैं कहूँगा चार पाँच घंटे पढ़ना है, कभी बैठ के कभी खड़ा होके। खड़ा होके याद करिए, बैठ के सवाल करिए, खड़ा होके याद करिए, बैठ के सवाल करिए, बस हो गया काम। किसी को बैठने में दिक्कत है तो खड़ा हो जाइए, खड़ा हो जाइए भाई, दिन भर घूमते ही हो ना तो खड़ा ही होकर घूमते हो, क्या दिक्कत है, शुरू करिए, चाहे जैसे शुरू करिए लेकिन शुरू करिए, बस। Thank you.